Hello to all students, my name is Sumit Rana. बच्चों, जैसा कि प्रीवियस वीडियो में मैंने यहाँ पर आप लोगों को फर्स्ट सेमेस्टर के बारे में डिस्कस कर दिया था, आज हम लोग यहाँ पर सेकेंड सेमेस्टर के कंप्लीट सिलेबस को लेकर के आए हैं। जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया है कि हमारा 2020 में नेशनल एजुकेशन पॉलिसी यानी कि नई शिक्षा नीति जो हमारी लागू की गई, उसके आधार पर जो U.P का ग्रेजुएशन लेवल का जो सिलेबस था, U.P का जो ग्रेजुएशन का सिलेबस हमारा है वो एलयू से एफिलेटेड कर दिया गया है। ठीक है, 2021 से वो लागू है, जिसमें फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम होने वाले हैं कहीं कहीं, और कहीं कहीं पर शायद ना हो, और कहीं कहीं पर शायद प्रमोट कर दिए जाए बच्चे। तो तीनों पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्योंकि कंडीशन आप समझ ही रहे हैं कैसी है। आज हम लोग यहाँ पर जो हमारा zoology का सिलेबस है, जो कि हमारा 2021 और 22 से रिलेटेड है, 21-22 से रिलेटेड है, that means BSc first year का सेकेंड सेमेस्टर ये है, राइट। फर्स्ट सेमेस्टर हम लोग देख चुके हैं, अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो उसको देख लीजिए। वीडियो के लास्ट में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, या आई बटन में आपको मिल जाएगा, या डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर लीजिएगा, लिंक आपको मिल जाएगा। और अभी तक अगर आप लोगों ने हमारा application Sumit Rana BSc classes load नहीं किया है तो उसको लोड कर लीजिए। इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में sumit rana BSc classes का लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक करिए, सीधे आप डायरेक्ट पहुंचेंगे अपने गूगल प्ले स्टोर में, और गूगल प्ले स्टोर से उसको लोड कर लीजिए, वहां पर अपनी आईडी बना लीजिए। और बहुत सारे कोर्सेज को वहां पर मिनिमम प्राइस में लॉन्च किया गया है, तो आप उनका बेनिफिट ले सकते हैं, राइट। तो फर्स्ट सेमेस्टर हम लोग कंप्लीट डिटेल में देख लिए थे, आज हम लोग यहाँ पर सेकेंड सेमेस्टर का सिलेबस कंप्लीट देखेंगे। तो ज़्यादा टाइम नहीं गवाएंगे, तो हम लोग देखते हैं कि जो हमारा सेकेंड सेमेस्टर है, इस सेकेंड सेमेस्टर में जो पहली बात तो आपको पता है हर सेमेस्टर में आपको थ्योरी पेपर और प्रैक्टिकल पेपर पढ़ना है। अगर आप लोगों को न्यू एजुकेशन पॉलिसी के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो आप जो है ना हमारी प्लेलिस्ट में जाइए, जो मैंने यूट्यूब पर बना के रखी हुई है बहुत सारी आपके चैनल पर, तो आप प्लेलिस्ट में जाएंगे, वहाँ पर इंफॉर्मेशन से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस हैं। जो भी मैंने सिलेबस अपलोड करने हैं उनकी वीडियोस वहाँ पर मैंने अलग अलग बना के रखी है, और जो मैंने टॉपिक पढ़ाए हुए हैं उनकी भी वीडियोस आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो जो फर्स्ट सेमेस्टर है उसका मैंने यहाँ पर कंप्लीट सिलेबस के बारे में बताया है, और फर्स्ट सेमेस्टर या सेमेस्टर वाइज जो एजुकेशन पॉलिसी लॉन्च की गई है इसमें क्या क्या बेनिफिट्स हैं, क्या क्या या किस तरीके से एग्जाम होगा, क्या पैटर्न होगा, उस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो वो आप प्लेलिस्ट में उसको खोज करके पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। और आपको पता है कि हर सेमेस्टर में दो पेपर आपके होंगे। एक पेपर जो होगा वो थ्योरी पेपर होगा जो कि आपका लिया जाएगा, और दूसरा आपका जो पेपर है वो एक्चुअल में पेपर कॉलेज में होगा, और वो कॉलेज पेपर कैसा है, वो प्रैक्टिकल पेपर है, वो प्रैक्टिकल फॉर्म में आपका देखा जाएगा। तो सेकेंड सेमेस्टर में भी आपका एक थ्योरी पेपर होगा, दूसरा प्रैक्टिकल पेपर होगा। तो मैं थ्योरी पेपर की बात कर रहा हूं, प्रैक्टिकल पेपर की बात यहां पर नहीं करूंगा। तो जो हमारा सेकेंड सेमेस्टर में थ्योरी पेपर बनेगा, राइट, जो थ्योरी पेपर का टाइटल रहेगा या जो थ्योरी पेपर हमारा रहेगा वो क्या है, तो वो है बच्चों बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी। जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में जब मैंने फर्स्ट सेमेस्टर लॉन्च किया था तो मैंने बताया था वहां पर कि जब मैं सेकेंड सेमेस्टर का सिलेबस लेकर के आऊंगा जिसमें टोटल आपकी बायोकेमिस्ट्री और फिजियोलॉजी है, तब आपको समझ में आएगा कि कितना ब्रॉड सिलेबस रखा गया है बीएससी का। अभी तक जो हम लोग बीएससी करते थे, हकीकत में यार ये मैं पर्सनली थोड़ा सा मैंने फील किया है कि अभी तक जो हम लोग बीएससी करते थे वो अलेवन ट्वेल्थ माफिक ही थी, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं था यार ग्रेजुएशन में। और हम ग्रेजुएशन करके एमएससी करने चले जाते थे, तो फिर हमको एमएससी में बड़ा तकलीफ होती थी कि क्योंकि वहां पर कॉन्सेप्ट तो बहुत ही हाई लेवल के आते हैं। यहाँ पर हम लोगों ने जो कॉन्सेप्ट पढ़े वो आपके अलेवन ट्वेल्थ से रिलेटेड है। अगर आप एनसीईआरटी पूरी उठा करके पढ़ लें कायदे से और विधिवत तौर से पढ़ें, जैसा कि मैं ऑफलाइन क्लासेस में यहाँ पर अलेवन ट्वेल्थ क्लासेस चला रहा हूँ, प्लस नीट भी बैच हमारे चल रहे हैं, तो उनको जिस तरीके से मैं पढ़ा रहा हूँ वो टोटल बीएससी लेवल का है अगर देखा जाए एक तरीके से, ठीक है। लेकिन हम बीएससी जब करेंगे, क्योंकि अलेवन ट्वेल्थ जब बीएससी लेवल का है तो बीएससी हम करेंगे तो बीएससी तो मालूम देना चाहिए ना कि हम ग्रेजुएशन कर रहे हैं। तो उसके लिए सिलेबस अगर उस लेवल पर देखा जाए तो उस लेवल पर हाँ ये सिलेबस टच करेगा। ये सिलेबस जो निकाला गया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी का, ये बेहतर सिलेबस है यार, मैं इसका विरोध नहीं कर रहा, लेकिन ये है कि डिटेल बहुत है और आपको हाफ ईयर में कंप्लीट करना है, तो इतनी डिटेल्ड स्टडी को हाफ ईयर में इम्पॉसिबल है यार। लेकिन यह है कि विधिवत तौर पर अगर हमको समय मिले, जैसे कि सेकेंड सेमेस्टर के लिए हमको समय मिलेगा, फर्स्ट सेमेस्टर तो तुरंत यार 2021 लास्ट तक लॉन्च हुआ और एग्जाम आ गए, देखो आपके तीन चार महीने भी नहीं हुए, शायद छह महीने के अंदर आपके एग्जाम होने हैं, तो दो महीने तो हमारे वो चले गए, फिर इतना इधर बर्डन रहा आप सभी के ऊपर, कोविड है ना, और भी बहुत सारी समस्याएं रही जिसकी वजह से हम नहीं पढ़ पाए, कॉलेज विधिवत तौर पर नहीं जा पाए, क्लासेस हम विधिवत तौर पर नहीं ले पाए, जिसकी वजह से हम कहीं ना कहीं पीछे रह गए। लेकिन सेकेंड सेमेस्टर ऐसा नहीं होने वाला है। सेकेंड सेमेस्टर में हमको प्रॉपर तरीके से पूरे छह महीने मिलने वाले हैं, हाफ एंड ईयर मिलने वाला है पूरा, हमको एक साल का आधा साल हमको मिल जाएगा यहाँ पर पूरे छह महीने, और उससे ज़्यादा मिलने वाले हैं क्योंकि यहाँ पर मैंने एग्जाम आपके शुरू नहीं भी हुए हैं और तब भी मैंने क्या है आपका सेमेस्टर लॉन्च कर दिया है। और फिलहाल तो ये सेमेस्टर लॉन्च होने का बहुत बेहतर समय है, इसी समय में ही सेमेस्टर लॉन्च हो जाना चाहिए और इसी समय में ही आप अपनी तैयारी करना स्टार्ट कर दें। एग्जाम आपके इधर शुरू हो गए हैं, तुरंत एग्जाम के बाद आप पढ़ना शुरू कर दें, क्योंकि अब वो दिन चले गए कि जब आपको रेस्ट मिलेगा या रेस्ट मिलता है एक साल के बाद एक डेढ़ डेढ़ महीने दो महीने का। अब एक डेढ़ महीने दो महीने का जो रेस्ट होता है ना, उसमें आप अपने सिलेबस को समझें और पढ़ना शुरू कर दें। समझ रहे हैं? अब लगेगा कि आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, अगर आप बीएससी करेंगे तो फिर अब आपको लगेगा कि आप बीएससी कर रहे हैं, ये हकीकत है। तो जैसा कि यहां पर सिलेबस में डिस्कस करने वाला हूं उसकी तरफ चलते हैं, राइट। और डिटेल में सिलेबस हम लोग डिस्कस करेंगे और हर एक यूनिट को डिटेल में हम लोग पढ़ेंगे। जो भी मैं यहां पर बता रहा हूं वो पढ़ेंगे, लेकिन इसके अलावा जो आपके टॉपिक से रिलेटेड या आपके एग्जाम से रिलेटेड इंपॉर्टेंट रहेगा उसको भी हम लोग यहां पर डिस्कस करेंगे बच्चों, ठीक है। तो देखिए पहली यूनिट जो हमारे यहां पर दी गई है सेकेंड सेमेस्टर में वो है structure and function of biomolecules. Biomolecules के स्ट्रक्चर के बारे में देखना है और इसके फंक्शन के बारे में समझना है। जैसे बायोमॉलिक्यूल्स क्या, जैसे कि यहां पर हम लोगों को कार्बोहाइड्रेट के बारे में पढ़ना है, लिपिड्स के बारे में पढ़ना है, amino acids that means proteins के बारे में पढ़ना है स्पेशली, प्रोटीन्स के बारे में पढ़ना है, राइट। तो ये आपके बायोमॉलिक्यूल्स में आते हैं। बायो मतलब आप समझ ही सकते हैं ऑर्गेनिज्म, जीव, जीवित हो, और मॉलिक्यूल्स मतलब अणु। यहां पर कैसे मॉलिक्यूल पाए जा रहे हैं और वो लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उन मॉलिक्यूल्स को यहां पर पढ़ेंगे, उन्हीं को बायोमॉलिक्यूल कहते हैं। तो यहां पर structure and biological importance of carbohydrate, यानी कि यहां पर मोनोसेक्राइड्स क्या होता है, डाइसेक्राइड्स क्या होता है, पॉलीसेक्राइड्स क्या होते हैं। मोनोसेक्राइड्स में भी कैटेगरी है ग्लूकोज है ना, मेनोज, फ्रक्टोज, ये डाई, डाइसेक्राइड फॉर्म में आपका आता है, ठीक है। डाइसेक्राइड्स भी आपके बहुत सारे आते हैं, डाइसेक्राइड्स में आपको पढ़ना है, पॉलीसेक्राइड्स और ओलिगोसेक्राइड्स में भी आपको पढ़ना है। तो डिटेल में हम लोग जाएंगे, राइट। मैंने कहा ना कि बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैंने यहाँ पर मेंशन नहीं किए, लेकिन उनको पढ़ना है तो डिटेल में पढ़ेंगे। तो कार्बोहाइड्रेट का पोस्टमार्टम करेंगे अपन लोग। फिर उसके बाद में लिपिड्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर सैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स क्या होते हैं, फैट क्या होता है, फास्फोलिपिड्स क्या होते हैं, ग्लाइकोलिपिड्स क्या होते हैं, स्टेरॉइड्स क्या होते हैं। फिर अमीनो एसिड्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसमें स्पेशली प्रोटीन के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। Essential, non essential amino acids क्या है, right. Simple and conjugated protein क्या है, तो प्रोटीन सिंपल क्या है, कॉन्जुगेटेड प्रोटीन क्या है, कितने टाइप की होती हैं, कैसी होती हैं, अमीनो एसिड्स कैसे बनते हैं, इनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये सब हम लोग पहली यूनिट में चर्चा करेंगे। इसके बाद जो हमारी सेकेंड यूनिट रहेगी बच्चा, वो रहेगी enzyme action and regulation, right. Enzyme का किस तरीके से एक्शन होता है और उसको किस तरीके से रेगुलेट किया जा रहा है हमारे बॉडी के अंदर, उसके बारे में समझेंगे। तो एंजाइम्स का यहां पर नॉमेनक्लेचर देखेंगे, नामकरण किस तरीके से किया गया एंजाइम्स का, राइट। छह क्लासेस दी गई हैं एंजाइम्स की, उनको हम लोग डिस्कस करेंगे। और क्लासिफिकेशन ऑफ एंजाइम्स, राइट, इसको भी हम लोग देखेंगे और किस तरीके से यहां पर एंजाइम का एक्शन मैकेनिज्म हो रहा है, राइट। फिर आइसोजाइम क्या होते हैं, आइसोजाइम्स क्या होते हैं, मैकेनिज्म ऑफ एंजाइम एक्शन यहां पर देखेंगे, राइट। और उसके बाद में एंजाइम काइनेटिक क्या होता है ये भी हम लोग देखेंगे। दैट मींस एंजाइम्स को डिटेल में हम लोग यहां पर डिस्कस करने वाले हैं, एंजाइम्स को डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और आपको पता होना चाहिए प्रोटीन के बाद ही एंजाइम आपको पढ़ना है। दैट मीन्स प्रोटीन्स जो होती हैं वही एंजाइम्स के रूप में काम करती हैं, यानी कि हर एक एंजाइम प्रोटीन आपको रहेगा। दैट मीन्स हम ये कह सकते हैं कि जितने भी एंजाइम्स होते हैं वो सारे के सारे प्रोटीन्स होते हैं, क्योंकि प्रोटीन ही एंजाइम का काम करते हैं, राइट। लेकिन हर एक प्रोटीन एंजाइम नहीं होती, समझिए, हर एक एंजाइम प्रोटीन होता है लेकिन हर एक प्रोटीन एंजाइम नहीं होती, ठीक। चलिए थर्ड यूनिट की जब अपन लोग बात करेंगे तो थर्ड यूनिट हमारा जाएगा metabolism of carbohydrate and lipids, क्योंकि हम लोग कार्बोहाइड्रेट के बारे में पढ़ चुके होंगे, लिपिड्स के बारे में पढ़ चुके होंगे, तो इसको हमारे बॉडी के अंदर तोड़ा कैसे जाएगा, दैट मीन्स डाइजेशन।
समझना है। फोर्थ यूनिट के बाद में फिजियोलॉजी हमारी फिफ्थ यूनिट से स्टार्ट है, राइट, तो वो हम लोग देखेंगे। लेकिन यहां पर कार्बोहाइड्रेट लिपिड का किस तरीके से मेटाबॉलिज्म होगा, किस तरीके से तोड़ा जाएगा, क्या प्रोडक्ट बनेगा, वो समझेंगे। तो देखिए यहां पर आपका है मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट, जिसमें ग्लाइकोलिसिस के बारे में समझना है, glyco, glycolysis, citric acid cycle, ठीक है, ग्लूकोनियोजेनेसिस के बारे में समझना है, फास्फेट पेंटोज पाथवे इसके बारे में समझना है। सेकेंड टॉपिक हमारा रहेगा ग्लाइकोजेनोलाइसिस और ग्लाइकोजेनेसिस। ग्लाइकोजेनोलाइसिस और ग्लाइकोजेनेसिस ब्रॉड टॉपिक है, बहुत डिटेल्ड है यहाँ पर, इनके बारे में समझेंगे किस तरीके से यहाँ पर ग्लाइकोजेनेसिस हो रहा है और किस तरीके से ग्लाइकोजेनोलाइसिस हो रहा है, वो टॉपिक समझना है। लिपिड्स का भी हम लोग यहाँ पर मेटाबॉलिज्म देखेंगे, बायोसिंथेसिस ऑफ पामिटिक एसिड के बारे में देखना है और कीटोजेनेसिस के बारे में समझना है, राइट। इसके बाद में यहाँ पर बीटा ऑक्सीडेशन क्या होता है, omega oxidation of saturated fatty acids with even and odd number of carbon atom, ये भी हमको समझना है, ये कॉन्सेप्ट है, इसके बारे में समझना है। बीटा ऑक्सीडेशन और ओमेगा ऑक्सीडेशन किस तरीके से होता है ये हमको समझना है प्रोसेस थर्ड यूनिट में। आ, बहुत खास नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हम इस पर चर्चा करेंगे। इसके बाद में हमारा है यूनिट फोर, और यूनिट फोर काफी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम लोग metabolism of proteins and nucleotides, protein और न्यूक्लियोटाइड्स कैसे टूटेंगे या इनका कैसे फर्दर आप अपघटन करेंगे, कैसे तोड़ेंगे, मेटाबॉलिज्म मेटाबोलाइज होगा, उसके बारे में समझेंगे यूनिट फोर में। तो यहाँ पर catabolism of amino acid, that means amino acid को भी हम लोग तोड़ेंगे यहाँ पर। तो अमीनो एसिड में हम लोग यहाँ पर ट्रांस एमिनेशन प्रोसेस समझेंगे, डी एमिनेशन प्रोसेस समझेंगे, और ट्रांस एमिनेशन डी एमिनेशन के समय में यूरिया भी बनती है, तो यूरिया साइकिल को भी हम लोग समझेंगे कैसे यूरिया बनती है, राइट। सेकेंड टॉपिक हमारा रहेगा न्यूक्लियोटाइड एंड विटामिन्स। तो न्यूक्लियोटाइड्स क्या होते हैं और विटामिन्स क्या होती हैं, इनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। और फिर उसके बाद में पेप्टाइड लिंकेज, ठीक है, पेप्टाइड लिंकेज क्या होता है इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसके बाद में हमारा फिफ्थ यूनिट आता है और फिफ्थ यूनिट में हमारा जाएगा digestion and respiration in human. Digestion and respiration in human, that means human के अंदर, अब यहां पर देखिए ये टोटल फिफ्थ यूनिट से हमारी फिजियोलॉजी स्टार्ट है। क्या स्टार्ट है? फिजियोलॉजी स्टार्ट है यहां से। मानव कार्य की ह्यूमन के लिए जो स्पेशली फिजियोलॉजी है उसको फिफ्थ यूनिट से हमको पढ़ना है एट यूनिट तक। तो डाइजेशन कहने का मतलब यहां पर हमारा पाचन हो गया और रेस्पिरेशन कहने का मतलब श्वसन हो गया। तो मनुष्य के अंदर, दैट मीन्स हमारे अंदर भोजन का जो भी हम खाना खाते हैं, फूड का किस तरीके से डाइजेशन होता है वो समझना है, और किस तरीके से हम लोग रेस्पिरेशन करते हैं, दैट मीन्स इनहेशन ऑफ ऑक्सीजन और एक्सहेलेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड कैसे होता है, इस मैकेनिज्म को समझना है डिटेल में। तो इसमें सबसे पहले ये समझने के लिए हमको ऑर्गन के बारे में पता होना चाहिए ना। तो structure and function of digestive system, यानी कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम हमारा है, ठीक है, माउथ टू लेकर के एनस तक जितना भी यहां पर कंपोनेंट पाया जा रहा है उस सिस्टम को डिटेल में समझेंगे। और इसके अलावा यहां पर जो ग्लैंड्स आपकी पाई जा रही, जैसे कि लीवर हो गया, पेनक्रियाज हो गया, सलिवरी ग्लैंड्स हो गया, इन ग्लैंड्स के बारे में भी अपन लोग डिस्कस करेंगे। कौन कौन सी ग्लैंड्स? लीवर हो गया, है ना, पेनक्रियाज हो गया, पेनक्रियाज को हम लोग आगे भी डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ आपका यहां पर सेलिवरी ग्लैंड, मतलब सेलिवरी ग्लैंड्स कहने का मतलब लार ग्रंथियां, माउथ के अंदर आप देख रहे हैं सलाइवा बनना है तो सेलिवरी ग्लैंड्स हो गई, इनके बारे में भी डिस्कस करेंगे अपन लोग। इसके साथ साथ जब हम लोग ये देख लेंगे फिर हम लोग यहां पर mechanism and chemical digestion of food समझेंगे। तो फूड का किस तरीके से केमिकली फॉर्म में डाइजेशन हो रहा है, that means यहां पर एंजाइम के द्वारा किस तरीके से डाइजेस्ट किया जा रहा है फूड, उसको समझना है और क्या मैकेनिज्म है। और इसमें हम लोग जब ये डाइजेस्ट हो जाएगा फूड तो उसका एब्जॉर्प्शन कैसे होगा वो भी समझना है। तो मैकेनिज्म देखना है, केमिकल डाइजेशन देखना है और फूड का डाइजेशन होने के बाद उसका एब्जॉर्प्शन भी समझना है। तो एब्जॉर्प्शन कैसे होगा, बॉडी हमारा किस तरीके से carbohydrate, lipid, protein, water, minerals, vitamins, इन सबको एब्जॉर्ब करती है, उस प्रोसेस को भी हम लोग यहां पर समझेंगे। ठीक है, तो आप जैसा कि समझ पा रहे होंगे कि मैं जिस तरीके से आपको बता रहा हूं आपका सिलेबस, इसको देख करके आपको समझ करके बड़ा अच्छा लग रहा होगा, लेकिन रियलिटी यह है कि जब आप इसको पढ़ेंगे तब आपको ये अच्छे से समझ में आएगा। और अभी आपको बड़ा सिंपल लग रहा होगा, हालांकि सिंपल वाली बात है क्योंकि आप लोग सब अलेवन ट्वेल्थ में पढ़ के आए हुए हो, लेकिन इसको डिटेल में पढ़ना भाई। अलेवन ट्वेल्थ में तो आप लोगों ने सिर्फ लंग्स के बारे में पढ़ लिया, वहां पर किस तरीके से मैकेनिज्म हो रहा है ये पढ़ लिया। हाँ, अगर आपने नीट की प्रिपरेशन करी है, आपने एग्जाम की प्रिपरेशन करी है, डिटेल में आपने पढ़ा है, तब तो आपके लिए हलवा होगा। अदरवाइज जो फ्रेशर बच्चे हैं जिन्होंने अलेवन ट्वेल्थ भी कायदे से नहीं किया, मस्ती में किया, उनके लिए यहां पर यह समझ लो कि कान से धुआं निकलने वाला है, क्योंकि पढ़ना तो बहुत पड़ेगा। और अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है ग्रेजुएशन अगर आपको फॉलो करना है या ग्रेजुएशन कंप्लीट करना है तो फर्स्ट सेमेस्टर आपको बीट करना पड़ेगा, सेकंड सेमेस्टर बीट करना पड़ेगा, तब आपका फर्स्ट ईयर कंप्लीट होगा। दो सेमेस्टर आपको पास आउट करने पड़ेंगे। और मैं बहुत खुश हूं ऐसे सिलेबस से, क्योंकि इसको पढ़ने के बाद में, ये कंप्लीट थर्ड ईयर कोर्स करने के बाद में आप खुद अपने अंदर ये महसूस करोगे कि आप ग्रेजुएट हो। अभी तक हम लोग ग्रेजुएट आसानी से कर लेते थे, नकल वकल मार करके लोग कर देते थे, हो जाता था। ऐसा नहीं है अब, अब आपको पढ़ना पड़ेगा और पढ़ेंगे तो आपको नॉलेज भी होगा, ये हकीकत है।
तो शिक्षा में कुछ हद तक न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने सुधार लाई है, तो वो उससे मैं खुश हूं। थर्ड यहां पर आप देखिए पोर्शन है structure and function of respiratory system, यानी कि जो हमारा रेस्पिरेटरी सिस्टम है इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। अच्छा, आप याद करिए, ये जो भी पोर्शन आप अभी पढ़ रहे हैं, जो हमारे सीनियर बच्चे यहाँ पर देख रहे होंगे, जो जिनका सेकेंड ईयर थर्ड ईयर है, आप देख रहे होंगे ना बच्चों, ये सब ये फर्स्ट ईयर में ही अभी पढ़ना है, आप पढ़ के जा चुके हैं और आप ये सब पढ़ रहे हैं सेकेंड ईयर में, जो U.P. में ही है, जिनका syllabus सेकेंड ईयर, जो सेकेंड ईयर में इस बार है उनका थोड़ी ना चेंज हुआ है थर्ड ईयर में। तो सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में जो बच्चे हैं वो जो syllabus देखेंगे ना इसको, या देख रहे होंगे, तो उनको समझ में आ रहा होगा कि यार ये सब तो मैं सेकेंड ईयर में पढ़ रहा हूं, और अब देखो यही सब आपको फर्स्ट ईयर में पढ़ा दिया गया है। तो आप सोचिए, आप फर्स्ट ईयर में ही पारंगत हासिल कर लिए, सेकेंड ईयर में जाने की रिक्वायरमेंट नहीं है, है ना। चलिए थर्ड यहां पर है मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन, यानी कि structure and function of respiration, जिसमें हम लोग लंग्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, राइट। लोकेशन, स्ट्रक्चर, किस तरीके से यहाँ पर क्या क्या है उसके बारे में समझेंगे, और मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन किस तरीके से हो रहा है बॉडी के अंदर उसके बारे में समझेंगे, जिसमें हम लोग पल्मोनरी वेंटिलेशन क्या होता है इसके बारे में देखेंगे, रेस्पिरेटरी वॉल्यूम एंड कैपेसिटी कितनी होनी चाहिए या रेस्पिरेटरी वॉल्यूम क्या होता है, transport of carbon dioxide and oxygen किस तरीके से हो रहा है, डिसोसिएशन कर्व क्या होता है, and control of respiration, respiration को हमारी बॉडी किस तरीके से कंट्रोल करती है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये हम लोगों को समझना है। इसके बाद में हमारी जो सिक्स यूनिट है वो है circulation and excretion in human, यानी मनुष्य के अंदर जो परिसंचरण हो रहा है, जो परिसंचरण हो रहा है और इसके साथ साथ और जो हमारे बॉडी के अंदर उत्सर्जन हो रहा है, ठीक है, वो किस तरीके से हो रहा है उसको डिटेल में समझना है। तो सर्कुलेशन में हम लोग यहां पर पहला टॉपिक समझेंगे ब्लड, जो कि हम लोगों ने फर्स्ट सेमेस्टर में भी पढ़ा है। ब्लड के बारे में मैंने आपको पढ़ाया है, ब्लड ग्रुप के बारे में पढ़ाया है। ब्लड और देयर फंक्शंस, ब्लड क्या होता है, इसका क्या फंक्शन होता है वो समझना है। इसमें हम लोगों को ब्लड क्लॉटिंग के बारे में भी समझना है, जो एक्सटर्नल आपके या एडिशन जो पॉइंट्स है उनको देखना है। ब्लड क्लॉटिंग किस तरीके से होता है बॉडी के अंदर, एबीओ ब्लड ग्रुप सिस्टम क्या है, है ना, और आरएच फैक्टर इसके बारे में समझना है, और इनहेरिटेंस ऑफ ब्लड ग्रुप ये हम लोग फर्स्ट सेमेस्टर में मल्टीपल एलिज्म में देख चुके हैं यूनिट सिक्स में, राइट। इसी यूनिट में हम लोगों को मैमेलियन हार्ट के बारे में डिस्कस करना है, यानी कि जो हृदय है ये हार्ट कैसा है, इसका स्ट्रक्चर आपको देखना है, हार्ट के अंदर क्या क्या मसल्स पाई जा रही हैं या उसके अंदर कैसे इवेंट्स चल रहे हैं, सर्कुलेशन कैसे हो रहा है वो समझना है। तो कार्डियक साइकिल समझना है, कार्डियक आउटपुट क्या होता है, इसको रेगुलेट कैसे किया जाता है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम क्या होता है, राइट, ब्लड प्रेशर क्या है और इसका रेगुलेशन किस तरीके से हो रहा है बॉडी के अंदर, वो सब समझना है हमको। देन इसके बाद में हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा structure and function of kidney. Kidney के अंदर किडनी के अंदर या किडनी से रिलेटेड हम लोगों को इसका स्ट्रक्चर देखना है और किडनी का हमारे बॉडी में क्या फंक्शन है वो देखना है। और इसके अलावा किडनी का आपको नेफ्रॉन पढ़ना रहेगा जो कि यूनिट ऑफ किडनी कहलाती है। मैकेनिज्म ऑफ यूरिन फॉर्मेशन यहां पर देखना है। काउंटर करंट मैकेनिज्म एक यहां पर प्रोसेस होता है उसको भी समझना है। तो मैं जैसा कि मैंने आपको बताया पहले ही कि बच्चों यहां पर कुछ ऐसे पॉइंट है जो मेंशन नहीं किए गए हैं लेकिन उनको हमें पढ़ना है। और हो सकता है कि अभी मॉडल पेपर तो नहीं आया इसका, तो मॉडल पेपर में कुछ ऐसे पॉइंट्स आपको मिल जाए जो डिटेल में वहां पर पढ़ाए गए और आपके एग्जाम में भी आ जाए। syllabus में मेंशन नहीं किया गया, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम लोग यहां पर जितना भी डिटेल्ड स्टडी हो सकेगा वो सब करेंगे साथ के साथ, ठीक है। तो डिटेल में ही बच्चों यहां पर हम लोग पढ़ेंगे, डोंट वरी। यूनिट सेवन की बात करें तो यूनिट सेवन हमारा है नर्वस सिस्टम, ठीक है, and endocrine system in human. तो नर्वस सिस्टम जैसा कि आप समझ ही गए होंगे, तंत्रिका तंत्र है ना, और एंडोक्राइन सिस्टम कहने का मतलब अंतःस्रावी ग्रंथि या तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र। दैट मीन्स यहां पर न्यूरॉन्स के बारे में, बॉडी हमारा सेंसिटिव होता है, हमको पता रहता है कि भाई चोट क्या होती है, दर्द क्या होता है, सेंसेशन क्या है, ये सब हम जानते हैं। और वो किसके कारण जानते हैं, वो सब हम जानते हैं न्यूरॉन्स के कारण या नर्व इंपल्स के कारण। तो नर्वस सिस्टम का बहुत बड़ा रोल होता है हमारे बॉडी में, और एंडोक्राइन सिस्टम का भी बहुत बड़ा रोल होता है। तो नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम ये दोनों मिलकर के काम करते हैं, और दोनों एक साथ मिलकर के जब काम करते हैं तो उसको हम लोग इंटीग्रेटेड सिस्टम कहते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल करके आ गया। तो दोनों को साथ में ही डिस्कस करेंगे, पहले नर्वस सिस्टम देखेंगे, फिर एंडोक्राइन सिस्टम के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे अपना। तो जिसमें स्ट्रक्चर के बारे में देखना है, फंक्शन के बारे में देखना है, किसके, nervous system that means neurons के। इसमें न्यूरॉन हम लोग देखेंगे, रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल क्या होता है इसके बारे में समझेंगे, एक्शन पोटेंशियल कैसे हम यहाँ पर एक्टिव होते हैं या कोई मान लो हमको इंपल्स मिलता है तो हमारा ब्रेन कैसे ऑर्डर वगैरह देता है, ये समझना है। और न्यूरॉन्स में myelinated and unmyelinated nerve fibres क्या होते हैं इनके बारे में समझा है। और टाइप ऑफ साइनेप्सिस, साइनेप्सिस एक ऐसी क्रिया होती है जिसमें दो न्यूरॉन्स आपस में, दो न्यूरॉन्स या दो नर्व फाइबर आपस में क्या कर रहे हैं, सूचना का आदान प्रदान करते हैं और वहां पर एक क्रिया बनती है, वहां पर एक एक्टिविटी होती है जिसको साइनेप्सिस कहते हैं। और ये साइनेप्सिस कैसे हो रहा है, कितने टाइप्स हो रहा है, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल में। तो टाइप ऑफ साइनेप्सिस भी हम लोग देखेंगे। इसके बाद नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक रहेगा वो एंडोक्राइन ग्लैंड्स के ऊपर रहेगा या एंडोक्राइन सिस्टम के ऊपर रहेगा, जिसमें स्पेशली हम लोगों को ग्लैंड्स के बारे में पढ़ना है, जिसमें पीनियल ग्लैंड देखेंगे, पिट्यूटरी ग्लैंड देखेंगे, और यहां पर एक और है बच्चा हाइपोथैलेमस, ठीक है, हाइपोथैलेमस ग्लैंड, इसके बारे में डिस्कस करेंगे। हाइपोथैलेमस से पिट्यूटरी ग्लैंड अटैच रहती है, डिफरेंट टाइप के हार्मोन्स निकलते हैं। थायराइड ग्लैंड के बारे में डिस्कस करेंगे, parathyroid gland, pancreas gland, adrenal gland, इन सभी ग्लैंड्स के बारे में देखेंगे। और इन सभी ग्लैंड से जो हार्मोन सेक्रीट होते हैं इनका हमारे बॉडी के अंदर क्या काम है, क्या फंक्शन है, वो देखना है।
और इसके साथ साथ हम लोग यहाँ पर क्लासिफिकेशन ऑफ हार्मोन्स, हार्मोन का क्लासिफिकेशन देखेंगे and mechanism of hormone action, यानी कि हमारे बॉडी के अंदर हार्मोन का जो एक्शन हो रहा है, जो मैकेनिज्म है हार्मोन एक्शन बॉडी के अंदर, वो कैसे हो रहा है उसको समझेंगे। और इसके बाद हमारी जो लास्ट यूनिट रहेगी यूनिट 8, इसमें हम लोग मस्कुलर सिस्टम के बारे में समझेंगे। दैट मीन्स हम लोग पेशीय तंत्र, पेशीय तंत्र के बारे में डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आ, आपको ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी पढ़ना है। यूनिट 8 में हम लोगों को अपने मसल्स के बारे में पढ़ना है कि हमारी मसल्स कैसी होती हैं, कितने प्रकार की होती हैं, हार्ट में जो मसल्स पाई जा रही हैं वो किस प्रकार की हैं, यहाँ पर जो स्केलेटल मसल्स है यानी कि जो हमारी हड्डियों से जो मसल्स जुड़ी हुई हैं वो कैसी हैं, बॉडी में जो मसल्स पाई जा रही हैं वो कैसी हैं, तो टाइप्स ऑफ मसल्स, मसल्स कैसी हैं, इन सब के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो मेंशन यहाँ पर नहीं किया है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम लोग पढ़ेंगे। तो मैंने यहाँ पर आपको histology of different type of muscles, जो डिफरेंट टाइप की मसल्स हैं हमारे बॉडी के अंदर, उनके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये जो कंप्लीट हम लोगों ने यहाँ पर जो 8 यूनिट के बारे में डिस्कस किया है, ये सेकेंड सेमेस्टर हमारा आता है। और मैं एक बार फिर आप लोगों को रिपीट कर दे रहा हूं कि यूनिट 8 हमारी है muscular system in human, seventh unit हमारी है nervous system and endocrine system in human, six unit है हमारी circulation and excretion in human, fifth unit है हमारी digestion and respiration in human, fourth unit हमारी है metabolism of proteins and nucleotides, third unit हमारी है metabolism of carbohydrate and lipids, second unit हमारी है enzyme action and regulation, first unit हमारी है structure and function of biomolecules. और ये आठों यूनिट्स, ये आठों यूनिट्स मिल करके आपका सेकेंड सेमेस्टर बनाती हैं। कौन सा बनाती हैं? सेकेंड सेमेस्टर बनाती हैं। और ये जो पेपर हमारा बनता है सेकेंड, जो थ्योरी पेपर बनता है, वो बनता है जाकर के बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी, राइट। तो बच्चों इस तरीके से यहां पर हम लोगों ने देखा कि हमारा सेकेंड सेमेस्टर का जो कंप्लीट सिलेबस है वो क्या है, ठीक है। और इस कंप्लीट सिलेबस को हम लोग अपने application Sumit Rana BSc classes के ऊपर डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे, एक एक टॉपिक को हम लोग वहां पर पढ़ेंगे, डोंट वरी, ठीक है। क्योंकि यहां पर इस सेकेंड सेमेस्टर के लिए हमको समय मिल रहा है, हमारे पास टाइम भी है, और मैंने सिलेबस यहां पर डाल दिया है। अब जल्द से जल्द मैं कोर्स भी लॉन्च कर दूंगा आपका, आपके एप्लीकेशन पर, और उस कोर्स का जो लिंक है वो मैं यहाँ पर प्रोवाइड करा दूंगा और हमारा जो एप्लीकेशन है उसका भी लिंक मैंने यहाँ पर प्रोवाइड करा दिया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप जाकर के उसको लोड कर सकते हैं। आईडी बनाइए, उत्तर प्रदेश चूज करिए और आप पेड क्लासेस में जाकर के सेमेस्टर वाइज कोर्स को परचेस करके बेनिफिट ले सकते हैं, अपनी स्टडी को और भी परफेक्ट बना सकते हैं इन टॉपिक्स को पढ़ने के बाद। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं हम लोग थर्ड सेमेस्टर को लेकर के, जो कि हमारा bsc 2nd year का पहला सेमेस्टर होगा, सेकेंड ईयर का पहला सेमेस्टर थर्ड सेमेस्टर होगा, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे और जब उसका टर्न आएगा तब हम लोग देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।